Subscribe now and press the bell icon. Never.
हरियाणा की गठबंधन सरकार पंचायती राज व्यवस्था में बुनियादी बदलाव करना चाहती है। निर्वाचित पंचायत राज प्रतिनिधियों को वापस बुलाने के लिए कानून बनाने पर विचार किया जा रहा है। अगर वह कानून पारित किया जाता है तो हरियाणा देश का ऐसा पहला राज्य होगा जहां पर काम न करने वाले पंचायत प्रतिनिधियों को वापस घर बैठाने का अधिकार मतदाताओं के पास होगा। इसी तरह हर दूसरे गांव की सरपंच महिला होगी, जो कि ग्रामीण प्रवेश की महिलाओं के लिए क्रांतिकारी कदम होगा। बुधवार से शुरू हो रहे हरियाणा विधानसभा के सत्र में इस बारे में विधेयक लाने की योजना है। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने वहां पत्रकारों से बातचीत में कहा कि पूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल इस बात के पक्षधर थे कि पंचायती राज संस्थाओं के चुने हुए प्रतिनिधि अगर लोगों में अपना विश्वास खो देते हैं तो जनता को राइट टू रिकॉल का अधिकार मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस सदन में सदन में इस पर चर्चा होनी चाहिए। उन्होंने पंचायती राज के अधीन चुने जाने वाले सरपंच का उदाहरण देते हुए बताया कि कई बार सरपंच पर अपने पद के दुरुपयोग के आरोप लगते हैं, जिसमें लोग चाहते हैं कि उनको पद से हटाया जाए। ऐसे में अगर राइट टू रिकॉल का कानून बन जाएगा तो ग्रामीण मतदाताओं को सरपंच को हटाने का अधिकार मिल जाएगा। हरियाणा में पंचायत राज में 50 प्रतिशत पद महिलाओं के लिए आरक्षित करने का विधेयक भी सदन में लाया जाएगा। इस विधेयक के पास होने से ग्रामीण प्रवेश में रह रही महिलाओं के लिए न केवल राजनीति के नए द्वार खुलेंगे, बल्कि उन्हें खुद को साबित करने का एक प्लेटफॉर्म मिलेगा। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि इसी तरह पंचायती राज संस्थाओं में बीसीए कैटेगरी के लिए 8 प्रतिशत आरक्षण निर्धारित करने से संबंधित विधेयक लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि इसी सत्र में प्रदेश के युवाओं को निजी क्षेत्र में 75 प्रतिशत नौकरियां देने के लिए विधेयक लेकर आएंगे।